हलो दोस्तों एक बर फिर आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सचिन किरिकेट टिप्स में बाई लोग आज इस सुड़े पे हम बात करने वाले हैं ICC T20 वर्लकप के 43 मुकावले के बारे में कहां पर होगा मुकावला कैसा रहेगा पीच कौन सा टीम किसको पर भारी पढ़ने वाला है सारी जानकारी आपको स्वीडियो में देखने को मिलेगा तो दोस्तों बने रही वोडियो के अंतक साथी वोडियो में अगर पढ़ने से पहले अगर अभी तो अपने आपने अमारे टेलीग्राम चैनल सजीन किरके टिप्स को जोइन नहीं किया तो अभी जोइन करें अमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वोडियो के डिस्क्रिप्शन वह मिल जाएगा वहां से आप हमारे टेलिग्राम चैनल को बड़े ही आसानी से जोइन कर सकते हो अगर किसी भी दरगा दिक्कत हो रहा है आपको हमारे टेलिग्राम चैनल को जोइन करने में तो स्क्रीन पर आपको हमारे वाटसअप नमर दिख रहा होगा वाटसब पर आप डिरेक्ट मैसेज करो, वहाँ से भी आपको टेलिग्राम चैनल जोइन करवा दूँगा दोस्तो हमारे चैनल पर आपको टॉस में सेसन, गुड़ी एक्शोरिसी के साथ सब कुछ फ्री देखने को मिलेगा वो भी lifetime free prediction के साथ, तो बिना समय गवाए जल्द से जोइन करो हमारे टेलिग्राम चैनल सचिन क्रिकट टिप्स को साथियो ICC T20 World Cup 2024 का 47 वा मुकबला इंडिया वर्सेस अफगानिस्तान के बीच में खेला जाएगा और यह मुकबला आपको भारतिय समय के अनुसार 20 जुन को रात के 8 बजे से देखने को मिलेगा और यह मुकबला Kensington Oval Bridge Town Barbados में खेला जाएगा दोस्तो भारत की तरफ से रोईज सर्मा कप्तानी करते हुए नजराएंगे और वहीं दुसी तरफ आफगानिस्तान की तरफ से रासित खन कप्तानी करते हुए नजराएंगे अब बात करें इंदोनों के head to head के बारे में, यहां पर इंडियान ने साथ मकबला अपने नाम किया है आफ उख्गानिस्तान ने एक भी मकबला अपने नाम नहीं किया है यहां पर भारत की जितने की chanceys 100% है और वहीं अफगानिस्तान की जितने की chanceys 0% है दोस्तों आप बात करते हैं इंडियान टीम के तरफ से स्कॉर्ड के बारे में यहाँ पर रजिस सर्मा कप्तानी करते हो ने जड़ेंगे उसके बत सुरी कुमर यादव विराट कोली एससवी जैस्वाल अक्सर पटेल अर्दिक पांड का रविंदर जड़े जासिवूम आपको नज़राएंगे उसके बाद रामुला गुरबाजी अभी विकट के पिछे आपको नज़राएंगे फरीद हमाद फजल हक फारुकी ननगेजिया खोर्टे नविलो लहक नूर अहमाद और रासित खान का पतानी करते हैं नज़राएंगे तो दोस्तों यह सब प्लेय आज लिग में अपना डिरिन पूरा कर लो मर भाई तो दोस्तों आज इस विड़े में बस इतना मिलते हैं गले विड़े में तब तक के लिए जाहें दोस्तों